हरे कृष्णा, आज की कहानी में आपका स्वागत है। 1943 में कुंभकोणम के पास थिरुविदैमरुदुर में उत्तरी भाषा के कवि सम्राट विल्लुर श्रीनिधि स्वामी रहते थे, जिन्हें असुकवि सर्वपौमर के नाम से भी जाना जाता है। वह वदुवूर रमन के परम पोते और भक्त हैं। श्रीनिधि स्वामी को खसरा हुआ, कई लोग खसरे से मर गए थे। डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया। उस रात श्रीनिधि स्वामी ने राम जी से प्रार्थना की। उसने भगवान से बोला, मुझे मरने की चिंता नहीं है, परंतु अगर मैं तीस साल की उम्र में मर गया तो लोग आपको बदनाम करेंगे। ये कहकर कि भक्त की रक्षा नहीं की, आपको मुझे बचाना ही होगा। उस रात श्रीनिधि ने पूरी रामायण लिखी। राम जन्म से लेकर सीता विवाह तक का पहला श्लोक, दूसरे श्लोक में परशुराम के तख्ता पलट से लेकर सुग्रीव के अभिषेक तक, तीसरे श्लोक में हनुमान के दूत से लेकर रावण की मृत्यु तक, और आखिरी श्लोक लिखते समय वह बोले, मैं किसी से भी नहीं डरता, राम जी मेरे साथ हैं। अगले दिन डॉक्टर आया और देखकर बोला, चमत्कार हो गया, ये तो बिल्कुल ठीक हो गए हैं। उन्होंने मंजू रामायण और मंद स्मिता रामायण भी लिखी। 1986 में उनको राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 90 वर्ष तक अच्छे स्वास्थ्य के साथ जीवित रहे। जो श्लोक उन्होंने उस रात लिखे, उनको साधु श्लोकी रामायण कहा जाता है। उनको आज भी पढ़ने से बीमारी का नाश होता है। श्रीनिधि स्वामी के जीवन को बचाने वाली रामायण हमें इस बात का एहसास दिलाती है कि कलयुग में रामायण जीवन रक्षक औषधि है। इसलिए इसे सर्वतीही भी कहा जाता है, क्योंकि वो सेवकों को लाभ देती है। ये विष्णु सहस्त्र नाम का सौवां थिरुनाम है। सर्वदाय नमः, ये मंत्र लाभदायक है और इस मंत्र को जाप करने से शत्रु का नाश होता है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।